चावल के पापड़ तो आपने कई बार बनाए होंगे, लेकिन आज मैं बहुत ही आसान तरीका लेकर के आई हूँ। तो आज के चावल के पापड़ हम बनाएँगे पके हुए चावलों से। इसमें आप चावलों को पका करके या जो बचे हुए चावल होते हैं उनसे भी बना सकते हैं। बहुत ही अच्छा पापड़ बनता है, रिजल्ट आप देख सकते हैं। मैं आपके सामने ही भून करके दिखा रही हूँ। साइज़ देखिए कितना बड़ा हो रहा है और बिल्कुल भी फटते नहीं है। इतनी आसान ट्रिक है कि आज से आपको पापड़ बनाने में कोई भी झंझट नहीं लगने वाला है और शायद ही है आपने ऐसा आसान सा तरीका पहले कभी ट्राई किया हो। तो चलिए देरी किस बात की, शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो मेरे पास अभी पके हुए चावल नहीं है तो मैं डायरेक्टली इनको पका करके ही आपको बता रही हूँ। तो एक कप या कटोरी कोई भी फिक्स कर लीजिएगा, उससे आप ले लीजिए एक कप चावल। चावल की क्वालिटी आपको कोई ज़रूरत नहीं है अच्छी रखें, कैसे भी चावल हों चलेंगे। मैं तो कहूँगी पापड़ वगैरह के लिए आप लो क्वालिटी के चावलों का इस्तेमाल ही करिएगा। सबसे पहले इन चावलों को अच्छे से हम तीन चार बार पानी से धो लेते हैं। हमने चावलों को धो लिया है। अब इन चावल को हम डालेंगे प्रेशर कुकर में और जिस कप से हमने चावल लिए थे उसी कप से आपको चावल के चार गुना पानी डालना है। यानी कि एक कप हमने चावल लिए थे तो चार कप हम इसमें पानी डालेंगे। अगर आप पहले से पके हुए चावल का इस्तेमाल कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको तीन कप पानी डालना है, क्योंकि एक कप पानी आप पहले ही उसको पकाते समय इस्तेमाल कर चुके थे। तो यहाँ पर मैंने चार गुना पानी डाल दिया है। इसमें हम डाल देते हैं स्वाद अनुसार नमक। अब हम कुकर का ढक्कन बंद करेंगे और इसको हम गैस पर पकने के लिए रखेंगे। अब यहाँ पर बहुत ज़रूरी चीज़ जो कि आपको जानना ज़रूरी है, चावल हमेशा एक सीटी में पक जाते हैं। हमें यहाँ पर चावलों को सिर्फ पकाना नहीं है, हमें इनको ओवर कुक करना है। तो कम से कम छः से सात सीटियाँ हमें यहाँ पर लगानी है, क्योंकि अगर आप सिर्फ चावलों को पकाते हैं एक या दो सीटी में तो वो पापड़ बाद में फट जाए। तो इसलिए यहाँ पर हम कम से कम छः से सात सीटियाँ लगाएंगे ताकि चावल के पापड़ बिल्कुल फटे ना। यहीं पर चावल बहुत अच्छे से पक जाए जितने की पापड़ों के लिए हमें पकाने की ज़रूरत होती है। आमतौर पर हम लोग अलग से चावलों को पकाते हैं, बहुत टाइम लगता है और कुकर में जल्दी जल्दी आप छः सात सीटियाँ दिलवा दीजिए, बहुत जल्दी चावल पक जाएंगे। पानी हमने थोड़ा ज़्यादा डाला था ना, इसलिए पानी बाहर आ रहा है सीटी आते समय, बट कोई दिक्कत नहीं है, आने दीजिए। और पहले से पके हुए चावल हैं तो उसमें भी आपको इसी तरह से पाँच छः सीटियाँ दिलवा देनी है पानी डालकर। अब यहाँ पर हमने चार पांच साबुत लाल मिर्चें ले ली हैं, तो इसको हम सीजर की मदद से मोटा मोटा कट कर लेते हैं। थोड़ी सी नमी पा चुकी हैं तो मैं सीजर से काट रही हूँ। अगर कुरकुरी है मिर्च तो हाथों से ही मसल दीजिएगा, तो ये मोटे मोटे सी दरदरी हो जाएगी। तो ये हमारी तैयार हो जाएगी रेड चिली फ्लेक्स। तो ये जो घर की रेड चिली फ्लेक्स होती है ना, मोटी मोटी सी, ये पापड़ों में देखने में बहुत अच्छी लगती है। आप मार्केट की भी यूज़ कर सकते हो। तो मिर्च हमारी रेडी है। यहाँ पर मैंने हरा धनिया ले लिया है, तो इसके हम डंठल को अलग कर देंगे और इसको बिल्कुल बारीक बारीक काट लेंगे। तो मिर्च और हरा धनिया दोनों ही चीज़ें डालना पूरी तरह से ऑप्शनल है। अगर आपको पसंद नहीं है तो आप सिर्फ नमक अकेले भी पापड़ों में डाल सकते हो।
अब यहाँ पर हम प्रेशर कुकर का जो प्रेशर है वो निकल चुका है, तो इसका ढक्कन खोल करके चेक कर लेते हैं। तो देख सकते हैं चावल बहुत ज़्यादा ही गल चुके हैं, जितना हमें चाहिए था जैसा वैसे ही हुए हैं। इसमें हमें चावलों को बहुत अच्छे से ही गला लेना है, ठीक है, क्योंकि हम इनको खाना नहीं है, हम इनको पापड़ बना। अब हम एक गोल मुँह वाली चम्मच ले लेंगे और इसकी मदद से इन चावलों को अच्छे से मैश करेंगे। आप यहाँ पर मैसर का यूज़ भी कर सकते हैं, बट ये चावल इतने ज़्यादा गल गए हैं कि हमें मैसर की ज़रूरत नहीं है। बस हम इस चमचे की मदद से इसको लगातार इसी तरह से दबाते हुए मैश करते जाएंगे। करीब दो से तीन मिनट ही लगेंगे और चावल अच्छे से मैश हो जाएंगे। तो लीजिए, हमने इसको अच्छे से मैश कर लिया है और आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से ये मैश हो चुके हैं। तो इसमें हम लाल मिर्च डाल देते हैं, हरा धनिया भी डाल देते हैं। आपको बिल्कुल बारीक बारीक गौर से देखेंगे ना, थोड़ी थोड़े से चावल के कण से समझ में आएंगे, बट रहने दीजिएगा, इससे पापड़ बहुत ज़्यादा देखने में भी अच्छे लगेंगे जब इनको हम भूनेंगे और खाने में भी बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। आप चाहे तो और भी इनको बारीक कर सकते हैं इसी तरह से मैश करते हुए, बट मैं ऐसे ही रहने देती हूँ, एकदम परफेक्टली ये हो चुके हैं। अब हम इस मिश्रण को ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। तो बस हमें इतना ठंडा करना है कि हम इनको आसानी से छू सकें, क्योंकि अभी ये बहुत गर्म है तो अभी हम इसके पापड़ नहीं बना पाएंगे। चावल अच्छे से ठंडे हो चुके हैं। अब हमने हाथों में तेल ले लिया है और हम क्या करेंगे, थोड़ा-थोड़ा सा मिश्रण लेंगे और इसकी लोइयां बनाएंगे, क्योंकि चावल है तो हाथों में थोड़ा सा चिपकेगा भी, इसलिए आपको तेल लगा करके इसकी लोई बनानी है। जैसे हम लोग आलू के पापड़ के लिए बनाते हैं ना, बस उसी तरह से लोई बना लेनी है। आप चाहे तो पूरी की पूरी लोई इकट्ठे बना करके एक थाली में रख लीजिए, ऊपर से किसी पॉलीथीन से इसको ढक दीजिए ताकि ये धूप में सूखे ना, ठीक है, बस इतना याद रखना है। तो फिलहाल मैं अभी इकट्ठे आठ दस लोई बना लेती हूँ, फिर दूसरी शिफ्ट में भी हम इतने ही बना लेंगे। तो हमने एक प्लेट में लोई बना करके रख ली है। अब मैं बताती हूँ इन पापड़ों को आपको बनाना कैसे। तो यहाँ पर हमें दो तरह की पॉलीथीन की ज़रूरत पड़ेगी, एक तो वो जिसमें आपको पापड़ को फैलाना है और एक छोटी सी आपको पॉलीथीन और अलग से लेनी होगी। और जो छोटी वाली पॉलीथीन थी ना, उसमें हमने हल्का सा तेल लगा लिया है और नीचे प्लास्टिक सीट में तेल लगाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने लोई में तेल लगाया है। अब बस पॉलीथीन को हम रखेंगे, एक प्लेट लेंगे और इसको हम ज़ोर से दबा देंगे। तो ये लीजिए, हमारा पापड़ बन करके बिल्कुल तैयार है। देख सकते हैं कितना आसान है। ऐसे हम लोग आलू के पापड़ बनाते हैं ना, बस इसी तरह से आपको लोई को रखना है, इसके ऊपर पॉलीथीन रखनी है और एक प्लेट लेनी है और इसको आपको ज़ोर से दबा देना है। आप अच्छे से ज़ोर से दबाएंगे ना तो एकदम पतला पापड़ बिल्कुल इवनली हर जगह फैलेगा। तो देखा फ्रेंड्स आपने कितना आसान है इन पापड़ों को बनाना, बिल्कुल भी चिपकते नहीं हैं, हमें घंटे तक पकाने की ज़रूरत नहीं है। बस कुकर में सीटी दिलाइए, चावलों को मैश करिए और पापड़ बनने के लिए तैयार। तो लीजिए फ्रेंड्स, बाकी के बचे हुए पापड़ों को हमने सीधे धूप में ही बनाया है और आप देख सकते हैं एक कप चावल से हमारे कितने सारे पापड़ बन करके तैयार हो गए हैं और कितने बढ़िया शेप के बने हुए हैं। तो बस अब हम इनको धूप में सुखाएंगे। इन पापड़ों को धूप में सूखने के लिए सिर्फ पाँच से छः घंटे का समय लगता है। तो आपको कुछ नहीं करना, बस एक से दो घंटे बाद आना है और इन पापड़ों को एक बार पलट देना है।
तो देख सकते हैं एक घंटे बाद की शूटिंग दिखा रही हूँ, बिल्कुल भी पापड़ फटे नहीं हैं। सभी पापड़ों को हम पलट देते हैं और मैं आपको थोड़ी देर बाद की शूटिंग फिर से दिखाती हूँ। तो ये करीब तीन घंटे बाद की शूटिंग है। देखिए तीन घंटे में पापड़ कितने अच्छे से सूख रहे हैं, एक भी पापड़ फटा नहीं है। मैं इसलिए बीच-बीच में आपको दिखा रही हूँ ताकि आपको विश्वास हो सके कि ये पापड़ बिल्कुल नहीं फटते। बहुत से लोग कहने लगते हैं पके हुए चावलों के पापड़ फटने लगते हैं। तो देखिए अब ये चार पाँच घंटे बाद पूरी तरह से सूख चुके हैं। बहुत ही कम समय में सूख गए हैं क्योंकि धूप बहुत अच्छी निकली हुई थी। और एक एक पापड़ कितना परफेक्ट बना हुआ है, एक भी पापड़ फटे नहीं, बहुत ही अच्छे बने हैं। तो चलिए अब हम इनको ले चलते हैं नीचे और मैं आपको इनको तल करके दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स कितने अच्छे पापड़ बने हैं, कितने क्रिस्पी हैं ये, और देखने में ही नहीं ये खाने में भी बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो आप इनको नॉर्मल पापड़ की तरह पूरे साल भर के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। बस धूप में अच्छे से सुखा लीजिएगा, नमी नहीं रहनी चाहिए वरना ये पापड़ ख़राब हो सकते हैं। ठीक है, तो हमने इनको अच्छे से सुखा लिया है और अब मैं आपको इनको तल करके भी दिखा देती हूँ। तो जब इन पापड़ों को आप तलें तो करछली से अच्छे से दबाते हुए हिला दीजिएगा, इससे पापड़ तिरछा नहीं होगा, यानी कि टेढ़ा मेढ़ा नहीं होगा, एकदम सीधा ही तल करके तैयार होगा। तो आप देखिए कितने बढ़िया हमारे पापड़ बन करके तैयार हुए हैं। और मैंने बोला था ना चावल के छोटे-छोटे से कण हैं, तो हल्के-हल्के से आपको नज़र भी आ रहे होंगे, लेकिन इनका टेस्ट बहुत अच्छा आया। खाने के बाद तो और भी ज़्यादा अच्छे लगे। जो नॉर्मल हम लोग चावल के पापड़ बनाते हैं ना, उससे भी कहीं ज़्यादा अच्छे थे। ना आपको पापड़ खार की ज़रूरत है, ना सोडा की ज़रूरत है। अब आप इन पापड़ों का साइज़ देखिए, तलने के पहले कितना छोटा था और तलने के बाद इनका साइज़ कितना बड़ा हो गया है। मैं आपको इनको तोड़ करके भी दिखा देती हूँ। तो आप देख सकते हैं कितने क्रिस्पी और कितने खस्ता पापड़ बन करके तैयार हुए। तो मुझे अब तक का सबसे आसान तरीका लगा ये चावल के पापड़ बनाने का। तो आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा, बिल्कुल भी फेल नहीं होगी रेसिपी। वीडियो अच्छा लगे तो।